तो हेलो दोस्तों, स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel study platform पे। आज का वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा दीनदयाल उपाध्याय गोरखपुर यूनिवर्सिटी के सभी स्टूडेंट्स के लिए जिनके पास ये सब्जेक्ट रहेगा ज्योग्राफी का, ठीक है। इसके आंसर की के बारे में बात करेंगे। ज्योग्राफी का पेपर फर्स्ट रहेगा जिसका टाइटल रहेगा Geography of India, ठीक है। ज्योग्राफी यानी कि भारत का जो भूगोल है, इस पेपर का आपका टाइटल रहेगा। BA 6th semester का क्वेश्चन पेपर रहेगा, कोड आपका रहेगा, मैच कर लीजिएगा जी ई ओ यानी कि जियो 305, ठीक है। बाकी सारी चीज़ें आपको पता है। 75 नंबर का ये क्वेश्चन पेपर आपका हुआ था, 50 प्रश्न आपसे पूछे गए थे, एक प्रश्न का जो अंक था आपका 1.5 नंबर मिला था, ठीक है। सारी चीज़ें आपको पता है। आ, बिना किसी देरी के देखो स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, हिमालय की पूर्व पश्चिम लंबाई कितनी है? हिमालय की पूर्व से लेकर पश्चिम तक की लंबाई कितनी है? तो राइट आंसर आपको लगाना 25 किलोमीटर है, ठीक है, यानी कि 2500 किलोमीटर हो जाएगी। सी यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, केदारनाथ एवं बद्रीनाथ स्थित है। तो केदारनाथ और बद्रीनाथ जो है आपका उत्तराखंड में स्थित है, तो यहाँ पे आपको आंसर लगा देना है कुमायूं हिमालय में स्थित हो जाएगा, ठीक है। कुमायूं हिमालय कहाँ पे है? उत्तराखंड में है, तो बी यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, चिल्का लेक स्थित है। तो चिल्का लेक आपका उड़ीसा में स्थित है, तो यहाँ पे आपको राइट आंसर लगा देना है कोरोमंडल तट पर स्थित हो जाएगा, ठीक है। सी यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, स्लेट किस क्रम की चट्टान है? स्लेट किस क्रम की चट्टान है? राइट आंसर आपको लगा देना है कुड्डा पहाड़, ठीक है, कुडुआ पहाड़ क्रम की चट्टान हो जाएगी। बी यहाँ पे करेक्ट आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, भारत की सबसे बड़ी नदी कौन सी है? बहुत सिंपल सा क्वेश्चन था, सभी का राइट आंसर होगा, मुझे ये विश्वास है। सी यहाँ पे करेक्ट आंसर था, गंगा नदी। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, महाबलेश्वर किस नदी का उपागम स्थल है? ठीक है, उद्गम स्थल है। महाबलेश्वर, महाबलेश्वर किस नदी का उद्गम स्थल है? तो बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, राइट आंसर आपको लगा देना था कृष्णा नदी, ठीक है, बी आपका करेक्ट आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, शिव समुद्रम प्रताप किस नदी पर स्थित है? शिव समुद्रम प्रताप किस नदी पर स्थित है? कावेरी नदी पर स्थित है, एक करेक्ट आंसर था। सभी लोग क्या करेंगे, एक बार वीडियो को लाइक कर देंगे, जो मुझे मोटिवेट करने का काम करेगा। आपसे बस एक छोटी सी शिकायत मेरी ये है कि आप लोग वीडियो को लाइक नहीं करते हैं और साथ में शेयर भी नहीं करते, ठीक है। शेयर मेरे लिए बहुत ज़रूरी है, क्योंकि दीनदयाल उपाध्याय यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स मेरे से भी इतना कनेक्ट नहीं है, मुझे जान नहीं पाए हैं ठीक से, तो मैं उनके लिए कंटेंट बनाता हूँ तो उन तक पहुँच नहीं पाता है। तो बस एक आपकी छोटी सी जिम्मेदारी ये है कि आप उनको वीडियो पहुँचाएंगे, ठीक है। अगर आपको ये वीडियो मिला है तो आप क्या करेंगे, अपने कॉलेज ग्रुप में अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर करेंगे। बस यही मेरी बहुत बड़ी हेल्प होगी आपकी तरफ से, ठीक है। इसी के लिए मैं आपका दिल से धन्यवाद देता हूँ। तो देखो नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया, भारतीय जलवायु है। तो भारतीय जलवायु जो है ना उष्ण कटिबंधीय मानसूनी जलवायु हो जाएगा, बी यहाँ पे करेक्ट आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, निम्न में से कौन सा स्थान सबसे कम वर्षा प्राप्त करता है? तो राइट आंसर आपको लगा देना है ले, ठीक है, बी आपका करेक्ट आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, लौटते हुए मानसून से सबसे अधिक वर्षा प्राप्त करने वाला राज्य कौन सा है? राइट आंसर आपको लगाना है तमिलनाडु हो जाएगा, डी आपका करेक्ट आंसर था। ये वाले जो क्वेश्चन है ना आपको कंपटीशन एग्जाम के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ज्योग्राफी के बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पे एक तरह से सिंपल और टिपिकल दोनों तरह के क्वेश्चन है जो कि आपको एग्जाम में भी देखने को मिलते हैं कंपटीशन के लिए, ठीक है। अगर आप किसी भी कंपटीशन एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं ना तो भी इस वीडियो को अच्छे से देखेंगे, आपने कुछ भी टिक किया हो जो मैं आंसर बता रहा हूँ उसको आपको याद रखना है, उस पर अपने पास से थोड़ी सी रिसर्च कर लेनी है ताकि आपको अभी के अभी सारी चीज़ें क्लियर होती चले आगे के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है किस नदी में काली मृदा मिलती है? तो राइट आंसर आपको लगा देना नर्मदा नदी में मिलती है, एक करेक्ट आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है मरुस्थल वृक्षारोपण तथा अनुसंधान के क्षेत्र कहाँ है? ठीक है, यहाँ पे आपसे कह रहा है कि मरुस्थल वृक्षारोपण तथा अनुसंधान के क्षेत्र कहाँ पर हैं। राइट आंसर यहाँ पे आपको उसका लगा देना है जोधपुर में हो जाएंगे, डी आपका करेक्ट आंसर था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया किस राज्य में जलोढ़ मृदा अल्प है? किस राज्य में जलोढ़ मृदा जो है कम है? राइट आंसर यहाँ पे आप उसको लगा देना है मध्य प्रदेश में हो जाएगा, डी आपका करेक्ट आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया उष्ण कटिबंधीय सदाबहार वन कहाँ पर पाए जाते हैं? कहाँ पर पाए जाते हैं? तो राइट आंसर यहाँ पे आपको लगा देना असम, उड़ीसा, पश्चिम बंगाल में पाए जाते हैं, यानी कि इन तीनों राज्यों में पाए जाएंगे, तो डी यहाँ पे करेक्ट आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया भारत में सबसे अधिक वन है, तो भारत में सबसे अधिक जो वन है ना मानसूनी वन हो जाएंगे, ए यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है अभ्रक सबसे अधिक कहाँ उत्पादित किया जाता है? अभ्रक, ठीक है, अभ्रक जो है सबसे अधिक कहाँ पे उत्पादित किया जाता है? तो वैसे तो सबसे ज़्यादा विश्व में अगर देखेंगे ना तो भारत में उत्पादित किया जाता है, और भारत के किस राज्य में सबसे अधिक उत्पादित किया जाता है? तो आंध्र प्रदेश में किया जाता है, बी यहाँ पे करेक्ट आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया बैलाडीला किस खनिज से प्रसिद्ध है? राइट आंसर आपको लगाना लौह अयस्क, ठीक है, सी आपका करेक्ट आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है नमक प्राप्ति के स्रोत कौन से हैं? तो राइट आंसर आपको लगाना है समुद्री जल, ए करेक्ट आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया भारत में कोयला किस नदी घाटी में पाया जाता है? भारत में कोयला किस नदी घाटी में पाया जाता है? गोदावरी, यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर था सी। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है मथुरा तेल शोध शोधनशाला किस राज्य में स्थित है? राइट आंसर आपको लगा देना उत्तर प्रदेश, ए यहाँ पे करेक्ट आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है नहरकटिया पेट्रोलियम किस क्षेत्र किस राज्य में स्थित है? नहरकटिया पेट्रोलियम क्षेत्र किस राज्य में स्थित है? राइट आंसर आपको लगा देना असम में स्थित हो जाएगा, बी यहाँ पे करेक्ट आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया भारत में प्रथम कोयला खान कहाँ खोली है, खोली गई है? भारत में प्रथम कोयला खान कहाँ पर खोली गई है? राइट आंसर यहाँ पे आपको लगा देना रानीगंज में खोली गई है, एक करेक्ट आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है गोंडवाना कोयला क्षेत्र कहाँ स्थित है?
गोंडवाना कोयला क्षेत्र कहाँ पर स्थित है? राइट आंसर आपको लगा देना है मध्य प्रदेश एवं छत्तीसगढ़, ठीक है। यहाँ पे इसका आंसर ये इसलिए हो जाएगा क्योंकि जो गोंडवाना कोयला क्षेत्र है ना आपका झारखंड में खोली गई है, और झारखंड के पास जो आप देखेंगे मैप में तो मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ नज़र आता है। मेघालय, जम्मू कश्मीर, असम काफ़ी दूर दूर नज़र आएंगे आपको। तो ये मेरे हिसाब से डी यहाँ पे करेक्ट आंसर होना चाहिए। बाकी इन्होंने ऑप्शन में दिया नहीं है, तो इसका आंसर आपको मेरे ख्याल से जो नंबर है आपका डेढ़ नंबर पूरा मिलना चाहिए, क्योंकि ऑप्शन में इन्होंने नहीं दिया है। बाकी अगर यूनिवर्सिटी तय करेगी तो मध्य प्रदेश एवं छत्तीसगढ़ को ही करेगी। मेरे हिसाब से डी यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर था। टाटा जल विद्युत परियोजना कहाँ स्थित है? तो टाटा जल विद्युत परियोजना जो है महाराष्ट्र के मुंबई में पश्चिमी घाट पर स्थित है, ठीक है। लेकिन जो कि ऑप्शन में नहीं है, तो मुझे इस क्वेश्चन में थोड़ा सा डाउट रहेगा। आप क्या करेंगे, 24 का आंसर कमेंट्स करके बताएंगे, मैं आपके कमेंट्स का वेट करूंगा, ठीक है। जिसका आंसर सही रहा उसको मैं पिन कर दूंगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आप, रिहंद परियोजना किस नदी पर स्थित है? रिहंद परियोजना जो है आपका रिहंद नदी पर स्थित है, सी करेक्ट आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है गैर परंपरागत ऊर्जा स्रोत है, तो राइट आंसर आपको लगा देना है सूर्य ऊर्जा यानी कि सोलर एनर्जी, सी यहाँ पे करेक्ट आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है आणविक शक्ति आधारित है, nuclear power is based on, किस पर बेस्ड है? तो राइट आंसर आपको लगाना आणविक खनिज पर आधारित हो जाएगी, एटॉमिक मिनरल्स पर, सी आपका करेक्ट आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है ग्रेफाइट पाया जाता है, तो ग्रेफाइट जो है किस में पाया जाता है? चूना पत्थर में पाया जाता है, 28 का डी यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है शिव समुद्रम जल विद्युत परियोजना किस राज्य में स्थित है? शिव समुद्रम जल विद्युत परियोजना किस राज्य में स्थित है? कर्नाटक राज्य में स्थित है, ए करेक्ट आंसर था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है तिलैया बांध किस नदी पर बनाया गया है? तिलैया बांध जो है बाराकर नदी पर बनाया गया है, ए यहाँ पे करेक्ट आंसर था। एक इंपॉर्टेंट बात ये रहेगी, अगर आपको इस क्वेश्चन पेपर का पीडीएफ चाहिए जिससे कि मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, तो आप एक बार डिस्क्रिप्शन चेक करेंगे। डिस्क्रिप्शन में मैंने पीडीएफ का डायरेक्ट लिंक दे दिया है, तो लिंक पे क्लिक करके आप इसको बहुत ही सिंपल तरीके से डाउनलोड कर सकते हैं। या दूसरा काम आप ये कर सकते हैं, टेलीग्राम पे जाएंगे, वहाँ सर्च करेंगे at the rate study platform, ठीक है, at the rate study platform आप जैसे ही सर्च करेंगे मेरा चैनल नज़र आएगा, तो वहाँ पे आप इसको सर्च कर लेंगे क्वेश्चन पेपर को, तो आपको मिल जाएगा, ठीक है। और सबसे सिंपल तरीका मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है ओबरा बांध किस नदी पर बनाया गया है? राइट आंसर यहाँ पे आपको लगाना है रिहंद नदी पर बनाया गया है, ए यहाँ पे करेक्ट आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है गांधी सागर बांध किस नदी पर बनाया गया है? तो गांधी सागर बांध जो है चंबल नदी पर बनाया गया है, ए करेक्ट आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है निम्नलिखित में से किसने वर्षा को जलवायु क्षेत्र के वर्गीकरण पर आधार माना है? ठीक है, देखो क्या कह रहा है कि निम्नलिखित में से किसने वर्षा को जलवायु क्षेत्रों के वर्गीकरण का आधार माना है? राइट आंसर आपको लगाना है कोपेन ने माना है, ए यहाँ पे करेक्ट आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है ब्रह्मपुत्र जब भारत के अरुणाचल प्रदेश में प्रवेश करती है तब इसे किस नाम से जाना जाता है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, राइट आंसर आपको लगाना है दिहांग के नाम से जाना जाता है। बी यहाँ पे करेक्ट आंसर था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, माड मिट्टी उत्तर प्रदेश के किस भाग में पाई जाती है? तो राइट आंसर यहाँ पे आपको लगाना है दक्षिणी उत्तर प्रदेश में पाई जाती है। बी करेक्ट आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया, भारत में पर्यावरण संरक्षण अधिनियम लागू किया गया। भारत में पर्यावरण संरक्षण अधिनियम कब लागू किया गया था? 1986 में। बी आपका करेक्ट आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया, कौन सा भारतीय राज्य कॉफ़ी का सबसे बड़ा उत्पादक है? ठीक है, कौन सा भारतीय राज्य जो है कॉफ़ी का सबसे बड़ा उत्पादक है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कर्नाटक राज्य हो जाएगा, ठीक है। कंपटीशन एग्जाम के लिए भी इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, डी करेक्ट आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया, भारत में लौह एवं इस्पात उद्योग का सर्वाधिक संकेंद्रण किस क्षेत्र में है? तो राइट आंसर यहाँ पे आपको उसका लगा देना है छोटा नागपुर पठार, ठीक है, सी करेक्ट आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया, भारत में पहला सूती वस्त्र उद्योग उन्नीस सौ चौवन में कहाँ स्थापित किया गया था? तो बॉम्बे में किया गया था, बी करेक्ट आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, काजीरंग प्रसिद्ध है, तो काजीरंग जो है आपका गेंड, गेंडा के लिए प्रसिद्ध हो जाएगा, ठीक है, ये यहाँ पे करेक्ट आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया, कौन सा राज्य अपनी सीमाएँ म्यांमार के साथ साझा नहीं करता है? तो राइट आंसर आपको लगाना सिक्किम राज्य, ठीक है। सिक्किम जो राज्य है आपका चाइना, नेपाल और भूटान के बीच में पड़ेगा, ठीक है, जो कि आपको ऐसे करके आप भारत का मैप देखते हैं ना, इस तरह से जो यहाँ पे होके आता है ये सिक्किम राज्य, डी करेक्ट आंसर था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, बोकारो स्टील प्लांट किस देश के सहयोग से स्थापित किया गया है? तो राइट आंसर आपको यहाँ पे इसका लगाना है सोवियत रूस, ठीक है, डी आपका करेक्ट आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, कावेरी नदी जल विवाद राज्यों से संबंधित है। जो कावेरी नदी जल है वो किस राज्यों के विवाद से संबंधित है? राइट आंसर यहाँ पे आपको लगाना है तमिलनाडु एवं कर्नाटक, ठीक है, ये यहाँ पे करेक्ट आंसर था। निम्नलिखित में से कौन सा भारत बांग्लादेश के मध्य जल वितरण के बंटवारे को लेकर विवाद से संबंधित है? इस क्वेश्चन का आंसर भी आप मुझे कमेंट्स में कर देंगे, ठीक है। 44 का राइट आंसर क्या होगा, ए बी सी या डी? तो इसका आंसर भी आप कमेंट में करेंगे, आपके कमेंट का वेट करूंगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, निम्नलिखित में से कौन सा खनन शहर है? खनन शहर आपका हो जाएगा झारिया, ठीक है, सी यहाँ पे करेक्ट आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया, भारत में किस प्रकार की मिट्टी का क्षेत्रफल सर्वाधिक है? राइट आंसर आपको लगाना है जलोढ़ मिट्टी, ए करेक्ट आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, उत्तर प्रदेश का लखनऊ शहर निम्नलिखित में से किस हथकरघा उद्योग के लिए प्रसिद्ध है? राइट आंसर आपको लगाना साड़ी के लिए, बी यहाँ पे करेक्ट आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है,
श्री शैलम जल विद्युत ऊर्जा संयंत्र किस नदी पर बनाया गया है? तो राइट आंसर यहाँ पे आपको लगा देना है कृष्णा नदी पर बनाया गया है, सी करेक्ट आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, सतलज नदी किस दर्रे से होकर भारत में प्रवेश करती है? सतलज नदी किस दर्रे से होकर? तो राइट आंसर आपको लगाना है शिपकिला दर्रे से होकर भारत में प्रवेश करती है, डी करेक्ट आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, जोजिला दर्रा किस पर्वत श्रेणी में स्थित है? जोजिला दर्रा जो है जास्कर श्रेणी में स्थित है, ये यहाँ पे करेक्ट आंसर था। यहाँ पे आपके पचास क्वेश्चन कंप्लीट हुए हैं, आपने इसमें से कितने अचीव किए हैं, कितने सही किए हैं, मुझे कमेंट्स में बताएंगे, ठीक है। आपके कमेंट्स का मैं वेट करूंगा। और आपका कोई एनिमेशन का एक सब्जेक्ट है उसको प्लीज़ मुझे सेंड कर दें। काफ़ी बच्चे परेशान हो रहे हैं लेकिन मुझे कोई भी क्वेश्चन पेपर सेंड नहीं कर रहा है, जिसकी वजह से मैं इसका आंसर की आपको नहीं दे पा रहा हूँ, ठीक है। तो आप इसका क्वेश्चन पेपर मुझे जल्द से जल्द सेंड कर देंगे, ठीक है। ज़्यादा लेट हुआ तो फिर पॉसिबल भी नहीं रहेगा सॉल्व करना इसको, तो आप इसे जल्द से जल्द शेयर कर देंगे, ठीक है। और मेरी तरफ से आप सभी को नेक्स्ट एग्जाम के लिए बेस्ट ऑफ लक रहेगा। एक इंपॉर्टेंट बात आप जान लीजिए कि मैंने आप सभी के लिए एक दूसरा चैनल स्टार्ट किया है हेलो स्टडी के नाम से, ठीक है। हेलो स्टडी के नाम से एक सेकंड चैनल है जहाँ पे मैं आपको जीके के टॉप एमसीक्यू कवर कराता हूँ सभी कॉम्पिटिशन एग्जाम के लिए। आप किसी भी कॉम्पिटिशन एग्जाम की तैयारी कर रहे हो सकते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चैनल का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स यानी कि कमेंट बॉक्स में पिन कर दिया है। मेरी तरफ से आप सभी को बेस्ट ऑफ लक। अल्लाह हाफिज़।